Bhagalpur में एक लाचार बेटा अपनी मां की जिंदगी की भीख मांग रहा है। Bhagalpur के गोलाघाट निवासी जद्दू की मां गंभीर रूप से बीमार है। जद्दू के पास खाने तक के अनाज नहीं है और ना ही रुपये हैं। समाज के युवाओं ने बिमला देवी को मायागंज अस्पताल में भर्ती करवाया तो उन्हें कैंसर पीड़ित बताकर महावीर कैंसर संस्थान पटना रेफर कर दिया गया, लेकिन ना पैसे और ना कागजात होने की वजह से वो पटना नहीं जा पाया है। इधर युवाओं ने बिमला देवी का वीडियो फेसबुक पर अपलोड कर दिया। जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने वीडियो देखकर संज्ञान लिया और स्वास्थ्य विभाग की एक टीम को मौके पर भेजा। टीम ने जांच कर सिविल सर्जन को जानकारी दी है। सिविल सर्जन उमेश शर्मा ने बताया कि शाम तक रिपोर्ट आएगी। रिपोर्ट से कंफर्म कराकर कहां कौन सा कैंसर है उनको ये जानकारी लेकर यथासंभव सरकारी मदद की जाएगी।
है मेरी माँ कोई हालात में नहीं, एकदम गंभीर हालत में है। कहीं इलाज हो जाए, घर घरे में इलाज हो जाए तो अच्छा है। मायागंज भी नहीं लिया,
क्या बोले?
मायागंज नहीं अच्छा, पटना रेफर कर दिया।
कैसे जाइएगा?
जाए कोई साधन नहीं है, बना पैसा का ये है, बहुत गंभीर हालत है।
क्या चाहते हैं?
कहीं से हेल्प मिल जाए, कैसो ठीक हो जाए बस।
ये है कि जी बहुत गरीब आदमी है, इसको कुछ अथी नहीं है, बहुत गरीब है। इसके जैसा गरीब हम समझते हैं कि जो इस पूरे Bhagalpur में नहीं होगा, समझे।
क्या हुआ है?
इसको पहले इतना बड़ा छोटा सा गुड़ा हुआ और मतलब हम लोग भी समझे कि जो छोटा सा गुड़ा है ठीक हो जाएगा, तब इसको हम लोग भी कुछ पैसा दिए, फिर मायागंज गया, वहाँ दिखलाया, खून उन जांच करवाया और इसको उतना बुद्धि उद्धि तो है नहीं अथी, तो वहाँ पर खून उन जांच करके डॉक्टर बोला क्या जी कैंसर है ले।
हम लोग, हम, हम लोग के यहाँ भी फंड रहता है, हम लोग के यहाँ भी फंड रहता है, उस फंड से हम लोग उसको पैसा दिल, दिलवाएंगे। और जब पहले जांच के हम लोग कंफर्म तो हो जाए कि हाँ ये यहाँ का कैंसर है, है ना।
Bhagalpur जिले के सुल्तानगंज थाना पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए सुल्तानगंज के दिलगौड़ी मोड़ के समीप कबाड़ी की दुकान में छापेमारी करते हुए भारी मात्रा में लोहे का सामान बरामद किया है। सुल्तानगंज अगवानी के बीच गंगा नदी पर बन रहे पुल निगम के लाखों रुपए के बहुमूल्य लोहे की रॉड सहित अन्य सामान जब्त किया गया है। पुल निगम के कर्मियों और सुल्तानगंज थाना की मौजूदगी में पिछले चार घंटों से सघन छापेमारी की गई, जिसमें लगभग एक करोड़ रुपए के लोहे का सामान बरामद किया गया।
सवाल यह है कि दर्जनों गार्ड, सैकड़ों वर्कर्स और पुल निगम के अधिकारियों के रहते इतनी भारी मात्रा में पुल निगम का सामान कबाड़ी दुकान में कैसे पहुंचा और किसकी मिली भगत से पहुंचा, यह जांच का विषय है। पूरे मामले को लेकर अभी तक पुल निगम के अधिकारियों की ओर से किसी भी प्रकार का बयान नहीं आया है। फिलहाल पुलिस सभी सामानों को जब्त कर तीन लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। एक और जहां जिले भर में बालू एवं गिट्टी के ओवरलोड वाहनों को बंद करने के लिए जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने अस्थायी बाईपास खनन चेक पोस्ट का निर्माण कर सभी चौदह चक्का ट्रक समेत बालू एवं गिट्टी के ओवरलोड ट्रकों के परिचालन को बंद करने का आदेश जारी किया था, लेकिन खान एवं भूतत्व विभाग के कर्मियों ने डीएम सुब्रत कुमार सेन के जारी आदेश की अवहेलना करते हुए सभी चौदह चक्का ट्रक समेत बालू एवं गिट्टी ओवरलोड ट्रकों को रात तो रात दिन के उजाले में भी जाने की छूट दे रखी है। खान एवं भूतत्व विभाग और बालू माफियाओं के गठजोड़ से एक बार फिर से बड़े स्तर पर बालू एवं गिट्टी ओवरलोड ट्रकों को बाईपास खनन चेक पोस्ट पार कराने का कारोबार धड़ल्ले से चल रहा है। साथ ही बाईपास खनन चेक पोस्ट पार कराने के लिए ओवरलोड बालू एवं गिट्टी के ट्रकों का भी पासिंग का खेल शुरू कर दिया गया है। दिन में होमगार्ड के भरोसे चेक पोस्ट रहता है और पदाधिकारी नहीं के बराबर रहते हैं। सभी ओवरलोड ट्रकों को पार कराने में ड्यूटी पर तैनात होमगार्ड की अहम भूमिका रहती है। सूत्रों की माने तो माइनिंग के नाम पर प्रत्येक ट्रक से 2000 से 3000 रुपये तक की वसूली की जाती है। लोगों का आरोप है कि माइनिंग की मिली भगत के बिना चेक पोस्ट से एक भी ओवरलोड ट्रक पार नहीं कर सकता। फिर प्रत्येक दिन चेक पोस्ट होने के बावजूद सैकड़ों की संख्या में बालू एवं गिट्टी ओवरलोड ट्रक पार कैसे होता है। अब सवाल यह है कि आखिरकार चेक पोस्ट पर लगे सीसीटीवी का क्या अर्थ है? क्या यह सीसीटीवी सिर्फ दिखावे के लिए है? अगर नहीं तो फिर खान एवं भूतत्व विभाग के अधिकारी इतने लापरवाह क्यों हैं? Bhagalpur जिले का दियारा इलाका बीते दिनों बुरी तरह से बाढ़ से प्रभावित था। अभी भी लोगों के घरों में पानी है। नाथनगर और नारायणपुर प्रखंड के दियारा इलाके के लोग अपने मवेशियों को लेकर हवाई अड्डा स्थित राहत शिविर में रह रहे हैं। शिविर में बारह हजार आठ सौ पचासी बड़े पशु और आठ सौ उन्नासी छोटे पशु समेत कुल बाईस हजार आठ सौ अड़तालीस मवेशी हैं। जिला पशुपालन पदाधिकारी राजेश कुमार ने बताया कि 24 अगस्त तक हवाई अड्डे में पशुओं के लिए तीन सौ चार दशमलव आठ दो क्विंटल चारा वितरण किया गया। पूरे जिले भर में आठ सौ अठहत्तर क्विंटल चारा वितरण किया गया। हवाई अड्डा परिसर में जब हमने पशुपालकों से बात की तो हकीकत को कुछ और ही बताया गया। पशुपालकों ने बताया कि 10 दिन आया हुआ हो चुका है, अब तक 2 दिन ही चारा मिल पाया है।
मवेशी बीमार हो गए हैं, किसी तरह चारा खरीद कर ला रहे हैं। अमरी बिशनपुर निवासी जयप्रकाश मंडल ने बताया कि कुछ दिन पहले शिविर में उसकी गाय मर गई थी। हालांकि अंचलाधिकारी रिपोर्ट लेकर गए हैं। Bhagalpur के हवाई अड्डे में स्थित बाढ़ राहत शिविर में पशु और पशुपालकों की क्या है स्थिति, देखिए इस ग्राउंड रिपोर्ट में।
एलियै ने तऽ दोसरी दिन एके दिन देलकै, फेरो भूसा नहि देने छै।
हम्म।
ओहि दिन कऽ देलकै, एक दिन आधो आधो डलिया दुइए डलिया देलकै तीन मालामे, फेरो नहि देने छै ओहि दिनासँ।
को कै दिन हो गेला?
आ भए गेलै आठ दिन।
एक दू डलिया कहै छै रोज
रोजे नहि, रोजे कहाँ, रोजे एक खो मालो नहि रोजे दै छै।
तो नीतीश कुमार कहै छै रोज जे दै छै।
नहि देबे नहि करै छै, तऽ देबे नहि करै छै।
झूठ बोलै छै?
झूठ नहि बोलै छै, आरो पूरे आदमी छै, झूठ बोलबै कथी?
नहीं नहीं झूठ बोलै छै नीतीश ने।
हँ, ओ झूठ बोलै छै।
नीतीश कुमार झूठ के बोलै झूठ?
हँ, झूठ नहि बोलै छै तब की? यहाँ दै वला झूठ बोलै छै, बाँटै छै जे
नहि कहै छै हमर रोज दै छै।
रोज बला जे एतना भरी वहाँ तक छै, पूछि लेतै। हमे एकटा झूठ बोलबै तऽ आरो झूठ जँ बोली जाय।
अच्छा हाँ, पूरा बात कहिया?
दू दिन देने छै। मंगलके एक दिना आरू फेरो मंगलैके आठ जमियै दू दिना।
हम्म। कहिया अयलो छौ?
हमरा भऽ गेलै सत्रह तारीखके।
सत्रह तारीख में आज दुए दिन देलो कैसे तो जानवर के रखै छै?
हाँ, दुए दिन। वही ने पानि तानि पिला कऽ राखै छियै, जे होइ छै जे खिला पिला कऽ।
सरकार तऽ कहै छै कि हमर रोज दै छै भूसा।
भूसो रोज यहाँ नहि दए रहलो छै। आठ रोजोमे दुए दिन जब मिललै दस दिनमे तब बात कोन चीज।
नहीं, हमारे विभाग द्वारा जारी एसओपी जो मानक संचालन प्रक्रिया है उसमें स्पष्ट निर्देश है कि शिविर में पहुंचे पशु को ही हम लोग राहत बांट सकते हैं। उसमें सिर्फ एक ही आदमी है, सक्षम है, हमारे जिला पदाधिकारी महोदय डीएम साहब, वो अगर चाहें तो कहीं अलग बंटवा, उनके आदेश से ही हम बांट सकते हैं। तो उस अनुसार हम लोगों को जो अपना विभागीय अनुदेश था उसको मैंने पालन किया और प्रशासन या आपदा प्रभाग प्रबंधन विभाग से ऐसा कोई निर्देश नहीं मिला हमको कि शिविर से बाहर भी आप बांट सकते हैं।
खबर सहरसा जिले से है, जहां बाल बालाओं के साथ तमंचे पर डिस्को करता युवक का वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है। स्थानीय पुलिस वायरल वीडियो में युवक की पहचान कर गिरफ्तारी हेतु छापेमारी में जुट गई है। मामला बिहरा थाना क्षेत्र के लोकही का है, जहां बीते दिनों मुहर्रम के अवसर पर रात में आर्केस्ट्रा का आयोजन किया गया था। आर्केस्ट्रा में अश्लील भोजपुरी गाना पर बाल बालाओं के द्वारा जमकर ठुमके लगाए गए थे। वायरल हो रहे वीडियो में आप साफ देख सकते हैं किस तरह स्टेज पर बार बाला के साथ एक युवक हाथ में हथियार लिए भोजपुरी गाना पर डांस कर रहा है। युवक एक हाथ में हथियार थामे हुए हैं और बार बाला को नचा रहा है। वहीं दूसरे वीडियो में युवक हाथ में खुखरी लिए हुए है। प्राप्त जानकारी के मुताबिक बिना प्रशासनिक अनुमति के आर्केस्ट्रा का आयोजन किया गया था।
हालांकि वीडियो सामने आने के बाद पुलिस युवक की तलाश में जुट गई है और छानबीन कर रही है। उक्त वायरल वीडियो 23 अगस्त की रात का है। वायरल वीडियो में दिख रहा शख्स का नाम मोहम्मद अब्दुल बताया जा रहा है। वायरल वीडियो मुहर्रम की रात आयोजित ऑर्केस्ट्रा का है। वीडियो वायरल होने के बाद स्थानीय पुलिस के कार्यशैली पर भी सवालिया निशान लगने लगा है। आखिर बिना अनुमति के कैसे रात भर बार बालाओं का नृत्य चलता रहा और नशे में धुत हुए युवक हथियार के नोक पर नर्तकी को नचाता रहा। इस बाबत जब बिहरा थानाध्यक्ष प्रमोद झा से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मामले की सूचना मिली है, वीडियो की पड़ताल की जा रही है, शीघ्र ही दोषी युवक पुलिस की गिरफ्त में आ जाएगा। Bihar राज्य पथ परिवहन निगम Bhagalpur प्रमंडल अपने चालकों और संवाहकों को ड्रेस प्रदान कर रही है। कई चालकों और संवाहकों को ड्रेस मिल चुका है। ड्रेस में शर्ट, पैंट, टोपी, मास्क और सीटी शामिल है। सभी 19 चालकों और संवाहकों के बीच दो-दो ड्रेसों का वितरण किया जाना है। फिलहाल 14-15 कर्मियों के बीच ड्रेस का वितरण कर दिया गया है। इस सप्ताह सभी कर्मियों को ड्रेस मिल जाएगा। ड्रेस कोड में चालक व संवाहक खुश दिख रहे हैं। चालक सुनील कुमार ने कहा कि ड्रेस में अच्छा लग रहा है, लेकिन दो ड्रेस मिलना चाहिए ताकि एक गंदा हो तो दूसरा पहन सके। संवाहक संतोष कुमार ने कहा कि इस ड्रेस का लाभ है कि हमको पैसेंजर जल्दी पहचान जाएंगे और झगड़ा भी नहीं करेंगे, लेकिन दो ड्रेस मिल जाता तो बेहतर होता। वहीं Bihar राज्य पथ परिवहन निगम के सहायक क्षेत्रीय प्रबंधक रामनारायण दुबे ने कहा कि आरएमएस कंपनी के द्वारा सारे संवाहकों और चालकों को ड्रेस दिया गया है। अभी 14 कर्मियों के बीच वितरण किया गया है। दो ड्रेस देने की भी प्रक्रिया हो रही है। Bhagalpur की जीरो माइल थाना क्षेत्र के सबौर बाबूपुर मुख्य सड़क पथ के टाटा मोटर्स शोरूम के सामने एचपी गैस गाड़ी के ड्राइवर पर अज्ञात बदमाशों ने गोली चला दी। गनीमत यह रही कि गाड़ी के चालक साजन को गोली नहीं लगी, सिर्फ बारूद का हल्का छींटा ड्राइवर को लगा है, जबकि पिकअप वैन का शीशा पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया। घटना के बाबत गाड़ी के चालक साजन ने बताया कि वो गाड़ी लगाने अपने सहयोगियों के साथ गोदाम जा रहा था। इसी दौरान बाइक से सबौर से Bhagalpur की ओर जा रही बाइक सड़क क्षतिग्रस्त होने के कारण उसके द्वारा ब्रेक लगाए जाने के बाद पीछे से आकर उसकी गाड़ी को ठोक दिया और उसके बाद बाइक सवार ने आव देखा न ताव, उस पर सीधी गोली झोंक दी। गनीमत रही कि गोली उसको नहीं लगी। वहीं घटना की जानकारी मिलते ही जीरो माइल थाना पुलिस मौके पर पहुंचकर मामले की छानबीन में जुट गई है। Bhagalpur के ललमटिया ओपी पुलिस के द्वारा ओपी क्षेत्र के पासी टोला मोहल्ले में छापेमारी कर 10 लीटर देसी शराब के साथ एक शराब कारोबारी को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार शराब तस्कर का नाम सुनील चौधरी है। घटना के बाबत बताया जा रहा है कि पुलिस को यह गुप्त सूचना मिली कि पासी टोला मोहल्ले में अवैध देसी शराब निर्माण कर बिक्री की जा रही है। सूचना पर पुलिस द्वारा छापेमारी कर सुनील चौधरी और प्रदीप चौधरी के घर से पाँच पाँच लीटर निर्मित देसी शराब बरामद किया गया। वहीं पुलिस ने मौके से शराब कारोबारी सुनील चौधरी को भी धर दबोचा, जबकि प्रदीप चौधरी पुलिस को चकमा देकर भागने में सफल रहा। मामले पर ललमटिया ओपी प्रभारी मिथिलेश कुमार ने कहा कि दोनों शराब कारोबारियों के विरुद्ध एफआईआर दर्ज कर लिया गया है। वहीं गिरफ्तार शराब कारोबारी सुनील चौधरी को न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। कोलकाता से मोकामा जा रहे पानी वाला मालवाहक जहाज पिछले पंद्रह दिनों से गंगा के पानी के बढ़ने के कारण bhagalpur के मायागंज अस्पताल के पीछे मुसहरी घाट पर खड़ी है। जहाज में कार्यरत 10 कर्मचारी पिछले 15 दिनों से जहाज पर ही रह रहे हैं। मालवाहक जहाज के चालक शांतनु कुमार ने बताया कि वे सभी कोलकाता से मोकामा पार्ट्स पहुंचाने जा रहे थे। इस दौरान गंगा के जलस्तर में वृद्धि के कारण संभावित हादसे के खतरे को देखते हुए अधिकारियों के द्वारा जहाज पार्क कर देने की बात कही गई। अधिकारियों के निर्देश पर पिछले 15 दिनों से वे सभी bhagalpur के गंगा नदी में जहाज लगाकर खड़े हैं और सभी कर्मचारी जहाज पर ही अपना जीवन यापन कर रहे हैं। सुल्तानगंज तारापुर मुख्य मार्ग के कमराय चौक के समीप वाहन चेकिंग के दौरान दो युवकों को हथियार के साथ गिरफ्तार किया गया है। पकड़े गए युवक की पहचान बांका जिला के शंभूगंज थाना क्षेत्र के करसोप गांव के रहने वाले स्वर्गीय रतन यादव के पुत्र संतोष कुमार, वहीं दूसरे युवक की पहचान सुल्तानगंज के शिवनंदन गांव के रहने वाले विजय यादव के पुत्र राजीव उर्फ छंगुरिया के रूप में हुई है। पुलिस ने पकड़े गए युवक के पास से एक देसी पिस्तौल, दो जिंदा कारतूस, नौ पीस नशीली दवाई की बोतल और एक मोटरसाइकिल बरामद किया है। पकड़े गए युवक का आपराधिक इतिहास रहा है और विभिन्न थानों में कई मामले दर्ज हैं। युवा कांग्रेस के द्वारा bhagalpur के भगत सिंह चौक पर केंद्र सरकार के द्वारा किए जा रहे निजीकरण के विरोध में आक्रोशपूर्ण मार्च निकाला गया। इस दौरान प्रदर्शनकारियों ने प्रधानमंत्री और केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। bhagalpur युवा कांग्रेस के अध्यक्ष अमित आनंद के नेतृत्व में आयोजित कार्यक्रम के दौरान bhagalpur विधानसभा युवा कांग्रेस के अध्यक्ष सुमित शाह, सोशल मीडिया के जोनल कोऑर्डिनेटर नीलेश कुमार, युवा कांग्रेस के प्रवक्ता प्रशांत बनर्जी, नाथनगर विधानसभा अध्यक्ष मुकेश चौधरी, आर्यन राज सहित दर्जनों कार्यकर्ता मौजूद थे।